मां बाप ये तीन galtiyan ना करें तो उनकी बेटियां कभी नहीं बिगड़ेंगी। जय श्री कृष्ण मित्रों, स्वागत है आप सभी का Gopesh Gyan YouTube channel में। मित्रों, आज मैं आपके लिए बड़ी ही रोचक और ज्ञानवर्धक कहानी लेकर आया हूं। कहते हैं मां बाप ये तीन galtiyan ना करें तो उनकी बेटियां कभी नहीं बिगड़ेंगी। मित्रों, हर मां बाप चाहते हैं कि उनकी बेटी उनका नाम बढ़ाए, उन्हें एक कन्या का पिता कहलाने पर गर्व हो, क्योंकि बेटी का पिता होना बहुत बड़े सौभाग्य की बात होती है। बेटी का कन्यादान करने से पिता बहुत बड़ा पुण्य अर्जित कर लेता है। बेटी का इस संसार के निर्माण में बहुत बड़ा योगदान है। अगर बेटी न होती तो यह सृष्टि भी नहीं होती। लेकिन बेटी के चरित्र को उज्जवल कैसे बनाया जाए, हर मां बाप को इस बात पर विशेष ध्यान देना चाहिए। कहते हैं बेटी मां बाप और कुल का तभी मान बढ़ा पाती है जब उसका चरित्र साफ सुथरा, पवित्र और उज्जवल हो। यदि उसने अपने गलत आचरणों से अपने चरित्र को दूषित कर लिया तो फिर वही बेटी कुल और वंश के लिए कलंकित कर देती है, मां बाप की इज्जत को धूमिल कर देती है। एक बेटी के बिगड़ने से दो कुल शर्मसार हो जाते हैं, एक तो उसके मां बाप का और दूसरा उसकी ससुराल का। बेटी के चरित्र को अच्छा बनाना सर्वप्रथम उनके मां बाप का कर्तव्य होता है कि वे किस तरह अपनी कन्या को संस्कार देते हैं। आइए इस कहानी के माध्यम से समझते हैं। PADAM PURAN में एक कथा आती है। कलिंग देश में श्रीपुर नाम का एक नगर था। उस नगर में वसुदत्त नाम के एक ब्राह्मण रहते थे। उनकी एक बहुत सुंदर पुत्री थी जिसका नाम था सुदेवा। सुदेवा बहुत ही चंचल चित्त वाली थी, ऊपर से रूप और यौवन से भी संपन्न थी। वो अपने मां बाप की बहुत लाडली थी। पिता वसुदत्त उससे बहुत प्रेम करते थे। बेटी से अधिक मोह होने के कारण वे उसे कभी स्वयं से दूर नहीं करना चाहते थे। वो बेटी की हर इच्छा को पूरी करते थे। उनके यही अधिक लाड़ प्यार ने बेटी को उद्दंड बना दिया था। कहते हैं अधिक स्वतंत्रता, अधिक लाड़ प्यार संतान को संस्कारों से वंचित कर देता है। अपनी संतान से प्यार करो, पर संस्कार और शिक्षा के योग्य होने पर उन्हें शिक्षा और संस्कार से वंचित नहीं करना चाहिए। बे मां बाप उस संतान के बैरी होते हैं जो संतान को पढ़ाते लिखाते नहीं। मूर्ख और दुष्ट संतान से संतान तो दुखी रहती ही है, माता पिता भी जीवन भर कष्ट पाते हैं। कहते हैं गर्भ गिर जाना अच्छा है, मरी हुई संतान पैदा होना भी ठीक है, स्त्री का बांझ होना भी अच्छा है, संतान गर्भ में ही पड़ी रहे ये भी ठीक है, पर धनवान और रूपवान होते हुए भी मूर्ख संतान का होना ठीक नहीं है।
वसुदत्त के अधिक लाड़ प्यार में पलकर बेटी विवाह योग्य हो गई। पिता ने निश्चय किया कि बेटी का विवाह मैं उसी के साथ करूंगा जो विवाह के बाद मेरे घर पर ही निवास करे, यानी कि घर जमाता बनकर रहे। इसलिए वसुदत्त ने अपनी बेटी का विवाह बड़े और उच्च कुलों में नहीं किया। एक दिन वसुदत्त के द्वार पर एक कौशिक गोत्री ब्राह्मण आया। वो भिक्षुक बहुत ही पढ़ा लिखा और वेद वेदांगों में पारंगत था। वसुदत्त को वो भिक्षुक बहुत पसंद आया। उन्होंने उसका नाम और गोत्र पूछकर उसे बेटी की योग्य समझकर अपनी बेटी सुदेवा का विवाह उस कौशिक गोत्री भिक्षुक ब्राह्मण के साथ कर दिया और उससे यह शर्त ठहराई कि विवाह के बाद उसे हमारी बेटी के साथ हमारे ही घर रहना होगा। मित्रों, वो ब्राह्मण वसुदत्त की बात मान गया और सुदेवा के साथ विवाह करके अपने ससुर के घर पर ही रहने लगा। सुदेवा के पिता नगर के धनवान व्यक्ति थे। उसके पिता बहुत बड़े धनवान हैं। इसी घमंड में चूर होकर सुदेवा उद्दंड हो गई। वो आए दिन अपने पति का अपमान करती रहती थी। वो अपनी विवेक शक्ति खो चुकी थी। उसके पति बड़े ही ज्ञानी और धैर्यवान व्यक्ति थे। उसने कभी अपनी पत्नी से कुछ नहीं कहा। सुदेवा कभी अपने पति की सेवा नहीं करती थी। उल्टा वो अपने पति को खरी खोटी सुनाती रहती थी। पिता के घर पर रहने के कारण लोक लज्जा तो उसमें थी ही नहीं। वो पूरे गांव में आजाद स्त्रियों की तरह विचरण करती थी। उसका पति कभी उसे समझाने का प्रयास करता तो वो उल्टा उसी को आंखें दिखाने लगती थी और बार बार ताना दिया करती थी कि तुम मेरे पिता के धन से पल रहे हो, भला तुम्हारी क्या औकात है जो तुम स्वयं अपना भी पेट भर सको, तुम तो एक भिक्षुक हो। इस तरह की बातें वो अपने पति से रोज किया करती थी। उसके पति ने कभी इस बात की शिकायत अपने ससुर से नहीं की। पिता भी अपनी बेटी की आदत अच्छी तरह से जानता था, पर उन्होंने उसे कभी समझाने का प्रयास ही नहीं किया। और समझाता भी कैसे, जो समझाने की उम्र थी तब तो उसे कभी समझाया नहीं, अब अगर समझाए भी तो वो समझाना कैसे माने। सुदेवा में संपूर्ण लक्षण कुलटाओं वाले आ गए थे। पत्नी के रोज रोज के बुरे बर्ताव के चलते एक दिन उसका पति उसे छोड़कर चुपचाप चला गया। अपने दामाद के चले जाने पर वसुदत्त को बड़ा दुख हुआ। वसुदत्त सोचने लगे कि जरूर मेरी बेटी के बुरे आचरणों से दुखी होकर मेरा दामाद उसे छोड़कर चला गया है। मेरी बेटी बहुत बड़ी पापाचारणी है। मेरे ज्ञानी और धर्मात्मा दामाद मेरी पुत्री को त्याग कर चले गए हैं। मेरी पुत्री ही दुष्टा है, कुलनाशनी है।
वसुदत्त को अपनी बेटी पर बड़ा क्रोध आया। उन्होंने अपनी बेटी को भी अपने घर से निकाल दिया और कहा, हे दुराचारिणी, हे कुल में कलंक लगाने वाली, जा और जहां तेरा पति रहता है तू वहीं चली जा, उससे अपनी करनी की क्षमा मांग और तेरा पति तुझे ना मिले तो मेरे घर में लौटकर कदम मत रखना। इतना कहकर वसुदत्त ने अपनी बेटी सुदेवा को घर से निकाल दिया। सुदेवा अपने पिता के घर से निकल चुकी थी। पति और पिता के त्याग देने पर वो जिधर जाती थी उधर ही लोग उसे दुत्कार कर भगा देते थे। कोई उसे अपनी जगह पर ठहरने नहीं देता था। कई दिनों तक ऐसे ही भूखी प्यासी भटकती रही। लोग उसे उल्टा समझकर दुत्कारने लगते थे। उस समय उसे सब समझ आ रहा था कि मैंने अपने पति का बहुत अपमान किया है, उनके त्यागने पर आज मेरा कोई सहायक नहीं है। कई दिनों तक कुल और मान से वंचित होकर वो घूमती फिरती रही। इस तरह भटकते भटकते वो गुजरात में प्रभास तीर्थ में जा पहुंची। कई दिनों से भूखी थी, इसलिए राह भी ठीक से नहीं चली जा रही थी। पेट की अग्नि को शांत करने के लिए सुदेवा एक खपरा लेकर भीख मांगने लगी। उसकी हालत को देखकर सब लोग उससे घृणा करते थे। लोग उसे पापनी समझकर भीख तक नहीं देते थे। इस तरह अत्यंत दुख में जीवन व्यतीत करते हुए वो कई तरह की बीमारियों से ग्रसित हो गई। शरीर सूखकर कांटा हो गया। एक दिन वो उसी नगर में पागलों की तरह भटक रही थी और भटकते भटकते वो एक बड़े ही सुंदर घर के द्वार पर जा लगी। उसने देखा कि उस घर के द्वार पर एक वैदिक पाठशाला थी। वो घर अनेक ब्राह्मणों से भरा हुआ था। उस घर में चारों ओर वेद मंत्र पढ़े जा रहे थे। सुदेवा ने जैसे ही उस घर में प्रवेश किया और भिक्षा के लिए आवाज लगाई, उस घर का स्वामी उस दुबली पतली औरत को द्वार पर देखकर अपनी पत्नी से बोला, हे भाग्यवान, देखो तो द्वार पर कोई दुखियारी खड़ी है, लगता है वो कई दिनों से भूखी है, उसे घर में आदर से बुलाकर भोजन करा दो। मित्रों, वो घर किसी और का नहीं था, बल्कि सुदेवा के ही पति का था, जो उसे त्याग कर चला आया था। यहां आकर उसने अपना दूसरा विवाह कर लिया था और संयोग से सुदेवा उसी अपने पति के द्वार पर जा पहुंची। उसके पति ने भी उसे देखकर उसे पहचान लिया था कि वो उसकी ही पत्नी है जो कई दिनों से भूखी है।
उसने अपनी दूसरी पत्नी से कहा कि वो उसे घर में बुलाकर भोजन करा दे। उस ब्राह्मण की दूसरी पत्नी बड़ी संस्कारी और सुशील थी। एक दुखिया स्त्री को द्वार पर देखकर वो भी करुणा से भर गई। वो उसे आदर से अपने घर में बुलाकर लाई और प्रेम से बैठाकर भोजन कराया। सुदेवा भी अपने पति को देखकर पहचान गई थी। पति को सामने देखकर सुदेवा का मुख लज्जा से झुक गया था। तब उसकी दूसरी पत्नी ने पूछा, हे स्वामी, यह स्त्री कौन है जो आपको देखकर लज्जा कर रही है? तब सुदेवा के पति ने अपनी दूसरी पत्नी को समझाया, हे देवी, ये दुबली पतली सी स्त्री कोई और नहीं बल्कि मेरी ही प्राण प्रिया कल्याणमयी भार्या है। इसका नाम सुदेवा है। मैं इससे बहुत प्रेम करता था, पर विशेष कारण से मैं इसे छोड़कर चला आया। तुम इसकी खूब खातिरदारी करो, इसकी सेवा में कोई कमी ना रह जाए। मित्रों, जिस पति से वो सीधे मुंह बात नहीं करती थी, आज उसी पति ने उसे अपनी पत्नी भी माना और उसका खूब सेवा सत्कार भी करवाया। अपने पति से अत्यंत अपार सम्मान पाकर सुदेवा को बड़ा दुख हुआ। सुदेवा ने अपने द्वारा किए गए कुकर्मों को देखा तो अंदर से बड़ी गिलानी हुई। अपने कर्मों को याद करके और अपने पति की दूसरी पत्नी की सेवा को देखकर शर्म से पानी पानी हो गई। पश्चाताप की अग्नि में जलने लगी। सोचने लगी, मैं कितनी बड़ी पापिनी थी कि मैंने कभी अपने पति से मीठे वचन तक नहीं बोले। यही सब बातें सोचते सोचते उसका हृदय फट गया और उसके प्राण उसके शरीर को छोड़कर चली गई। उसके पति ने उसके शरीर की सब विधि से अंत्येष्टि क्रिया की। अब यहीं पर उसका दुख खत्म नहीं हुआ। मरने के बाद सुदेवा की आत्मा यमराज के सम्मुख पहुंची तो यमराज भी उसके कुकर्मों को देखकर बड़े क्रोधित हुए। यमराज ने अपने दूतों से कहकर उसे दहकते हुए अंगारों के ढेर पर फेंकवा दिया। फिर उसके बाद बारी बारी से उसने कई तरह के नरकों को भोगा। सुदेवा ने अपने पति के साथ धोखा किया था। वो परपुरुष में आसक्त रही थी, इसलिए यमराज ने एक लोहे का पुरुष बनाकर उसे आग में तपाकर सुदेवा की छाती पर सुला दिया। फिर उसके बाद उसे असिपत्र वन में फेंकवा दिया। असिपत्र कहते हैं जहां तलवार, त्रिशूल और दुधारे अस्त्र शस्त्र गड़े हों, ऐसे वन को। वहां उसके शरीर को छिन्न भिन्न कर दिया।
फिर उसे पीव, रक्त और विष्ठा में डाला गया। इसके बाद उसे एक कीड़ों से भरे कुंड में फेंक दिया गया। फिर यमदूतों ने उसके शरीर को आरी से चीरा। प्रिय बंधुओं, नरक की भयंकर यातनाएं भोगने के बाद उसे अनेक योनियों में जन्म लेकर असहनीय दुख भोगने पड़े। पहले सियार की योनि में जन्म मिला, फिर कुत्ते की योनि में जन्म मिला, उसके बाद सांप, मुर्गा, बिल्ली और चूहे की योनि में जाना पड़ा। जब उसके पापों का अंत हो आया तो अंतिम जन्म उसे सूकरी के रूप में मिला, जो राजा इक्ष्वाकु के साथ युद्ध करते हुए युद्ध भूमि में मारी गई। राजा इक्ष्वाकु की पत्नी सुदेवा ने अपने पतिव्रत के कुछ पुण्य से उस सूकरी का उद्धार कर दिया और वो वैकुंठ धाम को चली गई। प्रिय बंधु, कथा का तात्पर्य यह है कि मां बाप को चाहिए कि वो अपनी संतान को पहले से ही उन्हें संस्कार देकर सुलक्षणी बनाएं, जिससे उनका आगे का जीवन धर्म धर्म कर्म के साथ यापन हो। बेटी हो या बेटा, शिक्षा और संस्कार के बिना उनका जीवन एक पशु की तरह होता है। हर मां बाप को ये तीन galtiyan कभी नहीं करनी चाहिए। पहली, बेटी को शिक्षा और संस्कारों से वंचित ना रखें और इस काम को मां बाप बचपन से ही शुरू कर दें। दूसरी बात, उनकी छोटी से छोटी गलती को भी नजरअंदाज ना करें। गलती होने पर उन्हें तुरंत समझाएं और सही मार्ग का अनुसरण कराएं। उन पर कठोर दृष्टि बनाए रखें जिससे वो उद्दंड भी ना हो पाए। तीसरी बात, बेटी को जहां तक हो विवाह के बाद घर जमाई बनाकर ना रखें। आपत्ति काल में तो कोई बात नहीं है, पर अधिक मोह या शौक में अपने घर पर अपनी बेटी को ना रखें। माता पिता की लापरवाही ही संतान के जीवन को बिगाड़ देती है, इसीलिए इन तीन बातों को हमेशा ध्यान में रखें। प्रिय बंधुओं, यदि इस video के विचार आपको अच्छे लगे हों तो video को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं अगली कहानी में नई ज्ञान चर्चा के साथ। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।